मेरा बर्थडे आ रहा है एंड मैं अपनी स्किन को बहुत अच्छे से पैम्पर करना चाहती हूँ, अपने लिए कुछ तो करना चाहती हूँ क्योंकि मैं नहीं कर पा रही हूँ। बेबी के बाद सब कुछ बेबी के लिए होता है, बट आज का दिन सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए है। मैं अपना skin care, body care, pamper routine आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और आपके लिए भी बहुत सारे टिप्स हैं। आप देख रहे हो Be Natural, मैं हूँ Rekha. Let's get start. Wrong face wash method के बाद आफ्टर इफेक्ट ये हुआ कि आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहेगी, खुजली रहेगी, इरिटेशन और रेडनेस रहेगा। इससे बचने के लिए ये टिप्स फॉलो करो। फेस वॉश कौन सी क्वालिटी का ले रहे हो और कितनी क्वान्टिटी ले रहे हो, दोनों मैटर करता है। बहुत ज़्यादा फेस वॉश ऐसे भर लिया कि अरे मज़े आएंगे, झाग आएगा, मुंह पर रगड़ लिया, नो, ये डेमो के लिए भी मैं नहीं कर पा रही थी। That feel so wrong for my skin. मैंने फटाफट से फेस धो लिया। फेस वॉश आप अपनी स्किन के टाइप के हिसाब से लोगे, ऑयली ड्राई कॉम्बिनेशन या ऑल स्किन टाइप के लिए जो फेस वॉश होता है वो आप ट्राई कर सकते हो। चेहरे को सुखाने के लिए इस तरीके से रगड़ना नहीं है, कुश्ती नहीं करनी है, बर्तन तो नहीं है चेहरा जिसको मांझ दो। फेस वॉश करते टाइम इस तरीके का या किसी भी तरीके का हेडबैंड लगा लो ज़रूर, या हेयर बैंड जो आते हैं वो लगा लो, क्योंकि जो हमारा हेयर लाइन होता है ना फेस का, वो हम फेस वॉश से ही वॉश कर देते हैं, जिससे वहाँ के बाल टूटने लग जाते हैं। जब भी फेस वॉश करो, चेहरा ऐसे ही सूखे फेस पे नहीं करना चाहिए फेस वॉश, हमेशा चेहरा पहले गीला कर लो। थोड़ा सा आपको पी साइज़ लेना है फेस वॉश, क्वांटिटी सिर्फ पी साइज़ काफ़ी होती है। एंड अच्छे से अपने फेस के ऊपर सर्कुलर मोशन में मसाज कर दो।
कम से कम 60 सेकंड्स के लिए आप फेस वॉश यूज़ करोगे, अच्छे से मसाज करोगे सर्कुलर मोशन में एंड then wash करोगे।
अब मेरे फेस वॉश की बात की जाए तो मैं बहुत माइल्ड फेस वॉश यूज़ करती हूँ। मैं यूज़ करती हूँ Good Vibes का apple cider vinegar and blueberry anti acne smoothie cleanser. ये फॉरएवर कलेक्शन का है, बहुत ज़्यादा हाइड्रेशन है इसके अंदर, डीपली क्लीन करता है, रिमूव करता है सीबम को, paraben, mineral oil, sulphate, animal testing नहीं है, सिलिकॉन नहीं है।
बिना झाग के स्किन को डीपली क्लीन करता है, स्मूथ बनाता है।
जब भी फेस वॉश करो तो मेक श्योर कि पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। Medium lukewarm water use. After face wash face कितना ज़्यादा क्लीन, सॉफ्ट, ग्लोइंग लग रहा है।
ये सिर्फ एक फेस वॉश नहीं था, ये स्मूदी क्लेंजर है, प्रीमियम पैकेजिंग में है एंड बहुत अच्छे से स्किन को क्लीन करता है, एक्ने कॉजिंग बैक्टीरिया को प्रिवेंट करता है। झाग नहीं था क्योंकि सल्फेट नहीं है। इसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, एक बार ज़रूर ट्राई करना, मस्ट have.
अब बात करते हैं हम बॉडी केयर की। सो, जब मेरा Pamper skincare Routine में फॉलो करने वाली होती हूँ तो सबसे पहले हेड से स्टार्ट करती हूँ, शावर लेती हूँ, अच्छे से बालों को गीला कर लिया। हेयर वॉश बता रही हूँ, ईजी तरीके हैं, फॉलो ज़रूर करना। हेयर वॉश इस तरीके से करोगे ना तो हेयर फॉल कम होता है। बालों को गीला करना, शैम्पू को पानी के अंदर डाइल्यूट करके इस तरीके से तीन मिनट के लिए मसाज कर दो, नॉर्मल वाटर से अपने बालों को धो लो। सारा शैम्पू निकल जाना चाहिए, शैम्पू का कोई भी रेड।
रेसिड्यू आपके बालों में नहीं होना चाहिए। कंडीशनर की बारी आती है। कंडीशनर हमेशा बालों जब डैम्प हो ना तब लगाना चाहिए, बालों में पानी ज़्यादा टपकना नहीं चाहिए। कंडीशनर DIY लगा सकते हो या बाहर से खरीद के लगा सकते हो। पाँच दस मिनट के लिए कंडीशनर को अपने बालों में यूं ही छोड़ देना। अब मैं कोई लूफा यूज नहीं करूंगी बॉडी वॉश करने के लिए। कंडीशनर बालों में लगा हुआ है बट अभी अपनी बॉडी को वॉश करूंगी, लूफा नहीं यूज करूंगी। यहाँ पे इस तरीके का माइक्रोफाइबर टॉवल यूज करूंगी। बहुत ही अच्छे से ईयर सबसे पहले क्लीन कर लूंगी। ईयर क्लीन करना हम अक्सर नेग्लेक्ट करते हैं और ईयरबड यूज ना करो तो बेटर है क्योंकि वो थोड़ा डेंजरस सा होता है। इसके पीछे साइंस है, वो किसी और वीडियो में शेयर करूंगी। इस तरीके से ईयर्स क्लीन करोगे ना तो जो एक्स्ट्रा वैक्स होती है वो निकल जाएगी, कान के पीछे जो मैल और गंदगी होती है वो निकल जाएगी। पानी से धो लो एंड then इतना भर भर करके शावर जेल मत लेना, आपको थोड़ा सा ही लेना है, एक कॉइन साइज काफी होता है। उसके बाद अपनी बॉडी पे इसको इस तरीके से हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में रब करते हुए लगाओ। इसे क्या होगा, अभी मैं अपना ना बॉडी का हेयर ही रिमूव करके आपको दिखाऊंगी। तो अगर मैं स्क्रब करूंगी तो थोड़ा टाइम लगता है, मेरे को भी स्क्रब नहीं करने का मन था, तो मैंने इस तरीके से माइक्रोफाइबर टाल लिया है और इसको एज अ लूफा यूज़ कर रही हूँ। मेरी बॉडी को स्क्रब कर रहा है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा कर रहा है, डर्ट ग्राइम मैल को निकाल रहा है, जब भी काली मैल को सबको निकाल देता है ये प्रोसेस। वैसे तो मैं अपना DIY face pack body pack लगाना पसंद करती हूँ अपने पैम्पर रूटीन में, लेकिन अमायरा के बाद उतना ज़्यादा टाइम नहीं मिल रहा था मुझे, सो ये जल्दी हो जाता है। शावर जेल लो और लगा लो, थोड़ा जल्दी हो जाता है, अदरवाइज मैं उपटन लगाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। ठीक है, उसके लिए मैं अलग से अलग दिन शूट करूँगी, नहीं तो ये वीडियो शूट नहीं कर पाती। सो, जब मेरा बॉडी वॉश हो जाता है अच्छे से, अब मैं कंडीशनर हटा रही हूँ। मुझे ये सब करते हुए हो गया दस मिनट। अब मैं दस मिनट के अंदर कंडीशनर भी हटा रही हूँ नॉर्मल वाटर से धो करके। ल्यूक वार्म वाटर लिया है मैंने, ना बहुत ज़्यादा गर्म ना बहुत ज़्यादा ठंडा। जब तक तो ये सारा प्रोसेस करती हूँ, अब मेरी बॉडी के हेयर ना सॉफ्ट हो चुके हैं। कभी भी ना हमेशा पहले बॉडी के हेयर मत रिमूव किया करो, थोड़ा हार्ड होते हैं ना। नहाने के बाद शैम्पू कर लिया, उसके बाद अब बॉडी के हेयर को रिमूव करो, तब तक आपके बॉडी के ऊपर पानी भी होता है, आपके बॉडी हेयर थोड़े सॉफ्ट भी हो जाते हैं। तो कोई सा भी जो भी आपको पसंद है आप रेजर ले लो और इस तरीके से शेव कर दो। हेयर ग्रोथ की जो डायरेक्शन होती है ना, उसी डायरेक्शन में आपको आपके हेयर को रिमूव करना चाहिए, अपोजिट डायरेक्शन में मत जाओ, तो काफ़ी अच्छे से हेयर रिमूव हो जाते हैं। अब यहाँ पे बाल इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं ना नहाने के बाद कि एक स्ट्रोक में ही सारे बाल निकल जाते हैं। और जिस तरीके से मैंने शावर जेल लगाया था, अब मेरे को अलग से स्क्रब करने की ज़रूरत नहीं है, अलग से शेविंग फोम लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो मैं यूज़ कर रही हूँ ना रेजर, इसके अंदर ऑलरेडी स्ट्रिप लगी होती है एलोवेरा जेल की, सो वो बहुत ही अच्छा लुब्रिकेशन का भी काम करता है। एंड देखो बाल कैसे निकल रहे हैं, और जब बाल निकलते हैं ना तो साथ साथ डेड स्किन की लेयर भी निकल जाती है। तो शेव करना तो मुझे बहुत सही लगता है, खुद से <laughs> घर बैठे बैठे नहाते नहाते कर लो, बॉडी कितनी अच्छी हो जाती है, मतलब सारी डर्ट ग्राइम निकल जाता है साफ सुथरा। ये मेरा बर्थ मार्क है बाय the way,
आप लोग अक्सर पूछते हो, जब से मैं पैदा हुई हूँ तब से मेरे हाथों पे नहीं निशान है, so ignore that. So shave करने के बाद बॉडी एकदम सॉफ्ट प्लम्प हो जाती है एंड नॉर्मल पानी से अब एक बार मैं अपनी बॉडी को धो लूँगी। मेरा बॉडी केयर यहाँ ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। चलो अपने हाथों के अंडर आर्म्स के तो बाल निकाल लिए, अब पैरों के बाल निकालते हैं। मतलब अब जब लेग्स के हेयर रिमूव करते हो तो उसकी भी टेक्निक कोई अलग नहीं है, बस यही है कि गीला कर लो, ठीक है। नहाने के बाद थोड़े बाल सॉफ्ट हो जाते हैं, देन हेयर ग्रोथ की डायरेक्शन में इस तरीके से बाल रिमूव कर लो। आराम से नहाते टाइम ये काम कर लो। बैठ करके मैं यहाँ पे करके आपको पूरा डेमो दिखा रही हूँ ताकि मन में आपके कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, है ना। अब यही चीज़ मैं जाके पार्लर में कराऊंगी तो फिर अब ये टाइम निकालो, वहाँ जाओ, पैसे भरो, इससे अच्छा घर बैठे बैठे खुद कर लो। तो हफ्ते में एक बार मैं कर लेती हूँ तो मेरे को तो ईजी लगता है यार। वैसे आप अपने बॉडी के हेयर रिमूव करने के लिए कौन सा मेथड फॉलो करते हो, let me know in the comment section. ये देखो कितने बड़े बड़े बाल है, मतलब मैंने पता नहीं कितने महीने से अपने पैरों के बाल हटाए नहीं है, तभी तो कह रही हूँ ये Pamper Shower Routine मेरा होने वाला है। अभी देखो कितने प्यारे लग रहे हैं हैंड्स एंड लेग्स। सो फिर बर्थडे आ रहा है एंड मेरे बर्थडे की सारी तैयारी मैं कर रही हूँ। एंड सबसे पहले तैयारी तो मैं अपने बॉडी केयर से स्टार्ट की है। धीरे धीरे सारी चीज़ें मैं आपको शेयर करूंगी मेरे व्लॉग चैनल में मिस्टर एंड मिसेस प्रिंस। देखते हैं इस बार मेरे को क्या सरप्राइज मिलने वाला है।
जब आपकी बॉडी एकदम गीली सूखी होती है ना, उसी टाइम पे वो अच्छा सा मॉइस्चराइजर लेके अच्छे से अपनी बॉडी पे लगा लिया करो, ठीक है। क्योंकि जब एक बार बॉडी सूख जाती है तो उतना एफिशिएंटली वर्क नहीं कर पाता है मॉइस्चराइजर जितना गीली सूखी बॉडी पे करता है, समझ रहे हो। फेस का ध्यान भी रखूंगी मैं, फेस पे अपना DIY ग्लो सीरम लगा रही हूँ और देन मसाज कर दूंगी अच्छे से। स्किन कितनी ज़्यादा सॉफ्ट प्लम्प एंड फर्म लग रही है। हमेशा कुछ भी लगाती हूँ मैं अच्छे से मसाज कर लेती हूँ and look at the glow on my skin, hydration सब बहुत अच्छा लग रहा है। इस तरीके से मैं फेशियल मसाज दे देती हूँ। जब भी अपने फेस पे कोई भी क्रीम लगाऊं, लोशन लगाऊं, सीरम लगाऊं, मैं मसाज ज़रूर देती हूँ। एंड ये बहुत ज़रूरी है यार, फेशियल कराने के लिए पार्लर जाने की जरूरत नहीं है, घर बैठे बैठे थोड़ा फास्ट फेशियल का स्टेप होता है ना, फेस मसाज वो वाला स्टेप यहाँ पे पूरा हो जाता है मेरा। ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है, स्किन फर्म होती है, यूथफुल होती है, सॉफ्ट ग्लोइंग स्किन हो जाती है, बहुत ही बढ़िया। सो गाइज यहाँ खत्म होता है मेरा Pamper skincare routine. I am sure आप लोगों को भी मजा आया होगा एंड बहुत सारे टिप्स <laughs> मैंने आपके साथ शेयर किए। आप भी कुछ टिप्स शेयर कर सकते हैं मेरे साथ यहाँ तक देखने के लिए। Thanks for watching, I will catch you again, till then bye guys.